हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे अरबी के पत्ते से पकोड़े। बहुत टेस्टी और डिलीशियस। वीडियो हमारी लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चलिए फिर हम बनाते हैं पकोड़े। पकोड़े बनाने के लिए ये देखिए दोस्तों, हमने अरबी के पत्ते को गमले में उगाया था। ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं दोस्तों। इसे हमने तोड़ लिया है। ये देखिए दोस्तों, इसे अब हम अच्छी तरह से धो लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसे हमने धो लिया है और इसका पीछे का डंडी हम सारे तोड़ देंगे, जो कि हमारे पकोड़े बनाने में दिक्कत ना हो। ये देखिए दोस्तों, और हम ले लेते हैं एक बर्तन, उसमें हम डालेंगे बेसन। बेसन आप अपने हिसाब से दोस्तों ले सकते हैं, जितना ही आपके पास पत्ते हों। और इसमें हम डाल देते हैं चावल का आटा, कश्मीरी लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, लहसुन अदरक का पेस्ट। ये देखिए दोस्तों, इसमें हमने सारे मसाले को डाल दिया है और थोड़ा सा हमने गरम मसाला भी डाल दिया है। देखिए दोस्तों, अब इस सारे मसाले को हम मिला देते हैं। अगर दोस्तों हमारे पकोड़े आपको अच्छे लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और ये भी बताइएगा आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं। देखिए दोस्तों, अब पानी डालकर इसका हम पेस्ट तैयार कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारा तैयार हो गया। अब इसके पीछे का डंडे हम काट देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये आसानी से कट जाता है। सारे डंडी को हमने काट दिया है। ये देखिए दोस्तों, अब इसका हम बनाएंगे पकोड़े। इसके पत्ते को हम फैला देते हैं, उसके ऊपर हम अपने बैटर को लगा देंगे जो हमने बेसन का बनाया था। ये देखिए दोस्तों, इसे बनाना दोस्तों बहुत आसान है, बहुत आसानी से बनकर दोस्तों तैयार हो जाता है। ये देखिए दोस्तों, पहले दोस्तों मेरी दादी बनाती थी, बहुत अच्छा लगता था, तो आज मैंने सोचा लाओ मैं ही बना लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, बहुत कम समय में बनकर ये तैयार हो जाता है। इसे हम दोनों तरफ से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, अब इसके ऊपर से हम थोड़ा सा अपने बैटर को लगा देते हैं। ये देखिए, अब इसे हम फोल्ड करेंगे। इसे हमें थोड़ा टाइट ही करना है दोस्तों, नहीं तो ये खुल जाएगा, फिर हमारे पकोड़े अच्छे से नहीं बनेंगे। इसे हमें थोड़ा टाइट ही फोल्ड करना है। ये देखिए दोस्तों, हमने इसे फोल्ड कर लिया है और रख दिया है पानी गर्म होने के लिए। ये देखिए दोस्तों, एक हम ले लेते हैं बर्तन।
अब अपने पत्ते को हम इस पर रख देते हैं और ढक कर हम रख देंगे दो मिनट के लिए। हमारे पत्ते पक जाएं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारे हल्के से पक गए हैं। अब इसे हम चाकू से काट लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसे हम छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे। ये आसानी से कट जाते हैं दोस्तों। इसे हम अब फ्राई करेंगे। ये देखिए दोस्तों, कितने प्यारे हमारे इसके पीस कट गए हैं। गैस पे हमने रख दिया है तेल गरम होने के लिए। तेल हमारा गरम हो गया है। अब इसमें हम डाल देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये फ्राई भी हो गया है। एक तरफ इसे हम दोनों तरफ से फ्राई कर लेते हैं। अगर दोस्तों हमारे ये पकोड़े आपको अच्छे लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा, और आप भी ट्राई करिएगा, हमें बताइएगा हमारा पकोड़ा आपको कैसे लगा। ये देखिए दोस्तों, कुरकुरे और खस्ता हमारे पकोड़े बनकर तैयार हो गए। इसे आप चटनी के साथ, चाय के साथ सर्व करिए दोस्तों। हम फिर मिलेंगे आपसे एक नई रेसिपी के साथ। हमारा चैनल देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, बाय।